हेलो स्टूडेंट्स, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं सर्वे वाला कैसे हम फ़ाइल तैयार करते हैं। ये मैंने आपको पहले फ़ाइल बनानी सिखाई थी, सिंपल जो मॉडल्स बनाते हैं हम उसकी, मगर ये है अब हमारी सर्वे वाली फ़ाइल। जैसे मैंने एक अपने स्टूडेंट का पिछले साल का जो था उसका आपको शो करती हूँ किस तरीके से बनाते हैं। जैसे twenty seventh national children science congress N C S C 2019 का है ये, इस तरीके से इसका फ्रंट पेज तैयार किया जाता है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप आता है सेकंड पेज का। ये मैंने आपकी सहूलियत के हिसाब से मैं बता रही हूँ। इसे फ्रंट पेज पर लेते हैं। एक फ्रंट पेज बनता है जिसमें आपको ग्रुप लीडर का नाम, इसमें दो बच्चे काम करते हैं, अदर मेंबर का फ़ोटो लगाया जाता है, उनके नाम लिखे जाते हैं, गाइड टीचर का फ़ोटो लगाते हैं, उसका नीलोफर जो भी नाम है वो उसका नाम लिखा जाता है। फिर इसके जस्ट नीचे जो आ जाता है इसके बारे में बताते हैं, इसका फोकल थीम क्या है, इसका थीम क्या है, इसका सब थीम क्या है। ये हमारा सेकंड पेज बन गया। सेकंड पेज के बाद हम आते हैं थर्ड पर, जिसमें आपको ये दिखाना होता है कि नगरीय नक्शा, कि हमारा नगरीय नक्शा क्या है, हमने किस किस एरिया में सर्वे किया। तो जैसे हमारा विद्यालय है, कॉलेज है, तो इसमें हम पूरा नगरीय नक्शा बनाएंगे कि हमने इसके आसपास किस किस इलाके में किस किस जगह जाकर कहाँ कहाँ पर हमने अपना सर्वे किया, उन उन स्थानों के हमें नक्शे दिखाने पड़ेंगे, उनका डायरेक्शन बताना पड़ेगा। ये हमारा नगरीय नक्शा रहता है। इसके बाद ये हमारा हो गया स्टेप। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हैं तो इसमें आता है आपका कंटेंट्स। इसमें हम इंट्रोडक्शन देते हैं कि हमारा इंट्रोडक्शन इसमें जितना भी है, जितने भी हमने अंदर जो मेथड वगैरह सब कुछ जो भी लिखा है, डिस्क्राइब किया है, वो सारा दिया जाता है। इसमें इंट्रोडक्शन लिखेंगे, फिर मेथडोलॉजी आती है, कंक्लूज़न आता है, रेफरेंसेस आते हैं और सर्वे जो रिपोर्ट हम तैयार करते हैं वो आती है। तो इसमें आपका रहता है, जैसे कि मैंने सेव वाटर पे ये बच्चों ने बनाया करवाया है, इस तरीके से हम डायग्राम से भी इसको शो कर सकते हैं। इसमें हम कटिंग्स भी शामिल करते हैं कि हमने ये इसके बारे में इतनी इतनी न्यूज़ देखी, हमें क्या-क्या इसके बारे में पता चला, जल जैसे जल संरक्षण के बारे में, जल के बारे में कौन क्या कह रहा है, उसके योद्धा कौन-कौन से हैं। इसके बाद हमारा जो है साथ में ये चीज़ें चलती रहती हैं और इसके साथ हम चलते हैं मेथडोलॉजी पर।
इसमें मेथडोलॉजी के बारे में बताएँगे, जो हम सर्वे करते हैं वही मेथडोलॉजी में आता है। जो भी हम सर्वे करेंगे वो मेथडोलॉजी के अंतर्गत आएगा। जैसे कि हमने किस किस के घर पर जाकर क्या क्या सर्वे किया, क्या पूछा, क्या किया, किन किन लोगों से पूछा, तो उनकी हम सबके नाम लिखेंगे, उनकी आयु लिखेंगे और में जिन जिन से हमने सर्वे किया उनके नाम, उनकी आयु, वो महिला है या पुरुष हैं और वो क्या काम करते हैं, इसके बारे में बताया जाता है। इसमें प्रश्न नंबर वन जैसे लिखा तो विश्व में कितना प्रतिशत जल पीने योग्य है, ये हमने क्वेश्चन बना लिया। तो अब ये हमने जितने लोगों से पूछा और उनका क्या रेस्पॉन्स रहा, तो वो सारा हम रेस्पॉन्स इसमें लिखते हैं कि कितने परसेंट लोगों ने क्या आंसर दिया, कितने परसेंट लोगों ने क्या आंसर दिया। जैसे ए बी सी डी इसमें मैंने डिवाइड कर रखी हैं सारे क्वेश्चंस। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल दिखाती हूँ। जैसे सर्वे का पेज जो है इस तरीके से तैयार किया जाता है। जैसे इधर डेट लिखते हैं, इस पर इधर रेस्पोंडेंट नेम लिखा जाता है और इधर कंट्री लिखी जाएगी और इधर नेम लिखा जाएगा कि कौन बच्चा जो है, कौन सा स्टूडेंट है, कौन है जो इसका सर्वे कर रहा है। इसका टॉपिक लिखते हैं कि हम किस चीज़ पर सर्वे कर रहे हैं और इस पर लिखते हैं कि इसकी एज क्या है, इधर जेंडर लिखा जाता है, इधर विलेज सिटी क्या है। अब जैसे मैंने प्रश्न लिए हैं तो पहला प्रश्न, दूसरा प्रश्न, तीसरा प्रश्न, चौथा प्रश्न, इस तरीके से कुल मैंने प्रश्न तैयार कर लिए और उन प्रश्नों के जिन जिन लोगों ने ऑप्शन, जितने परसेंट लोगों ने दिए, उनका मैंने हर बंदे का अलग अलग तैयार किया। जैसे कि ये है निहाल राजपूत, तो इनका तैयार किया कि इन्होंने इसके, इसका आंसर क्या बताया। इस तरीके से हम सर्वे करते करते कितने, जितने सर्वे कर सकते हैं उतने सर्वे कर लेते हैं। जैसे कि मैंने इसमें दस सर्वे का आपको एग्जाम्पल बताया है और उनके आंसर्स जो है, जैसे छठवां क्वेश्चन है, जल को शुद्ध करने के तरीके बताइए। उन्होंने जिस जिस जिसने जो बताया है, जल का संरक्षण कैसे कर सकते हैं, तो जिस जिसने जो जो आंसर बताया है उसके हाथों से उसमें उसी सर्वे पेज पर लिखवा लिया जाता है। ये पूरा हमारा सर्वे का तरीका है।
इस तरीके से हम सर्वे करते जाते हैं। जितने भी हम मेंबर्स अवेलेबल होते हैं और उनके साथ पिक्स लेते हैं, उन पिक्स का चार्ट बनता है और उनको चार्ट पर लगाया जाता है और या आप फाइल में लगाना चाहें फाइल में भी लगा सकते हैं, चार्ट पर भी लगा सकते हैं। और इसका ये जो मैंने आपको तरीका बताया है, फिर इसका ग्राफ तैयार किया जाता है। इसका ग्राफ जो तैयार, ये सर्वे हमने ये क्वेश्चन के कर लिए तो इसका आ, इसका लिखते जाएंगे हम। जैसे फर्स्ट आ गया हमारा कि विश्व में कितने प्रतिशत जल पीने योग्य है, तो इसमें ए बी सी डी, तो इतने लोगों ने कितना आंसर दिया, दस लोगों ने थ्री परसेंट पर आंसर दिया तो दस आ गया इसमें। इसी तरीके से हर उसका हम बना लेंगे। अब हमने बताया कि A zero B zero C zero D यानी हंड्रेड परसेंट, यानी सारे लोगों ने हमें डी आंसर दिया है, तो ये पूरा का पूरा ग्राफ कैसा बनेगा, पूरा सर्कल आएगा, यानी कि इसमें कोई कटिंग शटिंग नहीं होगी। अब इसी तरीके से धरती पर मौजूद साफ पानी का हिस्सा कितना है, तो पहला आ गया हमारा पचहत्तर प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत, दस प्रतिशत, पाँच प्रतिशत। उसने बताया, जिस जिसने तीन प्रतिशत लोगों ने दस परसेंट बताया, तीन लोगों ने, सात लोगों ने उसमें से पाँच प्रतिशत बताया, तो पाँच प्रतिशत इसका हम परसेंटेज निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, <clears throat> ज़ीरो परसेंट, ज़ीरो परसेंट और सी का थर्टी परसेंट और डी का सेवेंटी परसेंट। ठीक है, परसेंटेज में निकालेंगे हंड्रेड परसेंट को हम परसेंटेज में निकालेंगे तो थर्टी परसेंट इतना होगा और सेवेंटी परसेंट इतना होगा। इस तरीके से प्रत्येक क्वेश्चन के हम ग्राफ तैयार कर लेंगे। यही ग्राफ जो है हमारे सर्वे वाले चार्ट में बनाए जाएंगे और उन जिनके साथ हमने सर्वे किया है उनके पिक्स भी उस चार्ट में बनाए जाएंगे। इस तरीके से प्रत्येक क्वेश्चन का हम सर्वे करते जाएंगे और उसका हम ग्राफ बनाते जाएंगे, जिस तरीके से मैंने ग्राफ अंकित किए हैं। अब जो बोलने वाले आंसर्स थे तो उनको बोलने वाले आंसर्स का हम ग्राफ नहीं बना सकते, तो हम उनको लिख कर शो करेंगे कि इन लोगों ने ये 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 आंसर दिए, उनके बारे में बताएंगे और उनका आ, ये सारा सर्वे हम इस तरीके से मेथोडोलॉजी में लिखते हैं। सबके आंसर्स बताते जाएंगे कि किसने क्या आंसर दिया। अब इसके बाद हमारा रेफरेंसेस आता है, तो रेफरेंसेस में हम बताएंगे कि हमने किस किस जगह से ये सारा कलेक्शन इकट्ठा किया है तो ये सारा हम कलेक्शन बताते हैं कि हमने किस किस तरीके से इकट्ठा किया है। कंक्लूज़न हमारा जो भी आप, जो भी मैं आप टॉपिक लोगे उस हिसाब से उसका कंक्लूज़न होगा और उसी हिसाब से आपका इंट्रोडक्शन होगा। ये बीच का जो प्रोसेस है वो सेम रहता है, मगर जो इंट्रोडक्शन है और कंक्लूज़न है ये आप चेंज कर देंगे तो आप अपने हिसाब से लिखेंगे कि हमने क्या टॉपिक लिया है और उसका कंक्लूज़न क्या निकलता है, यानी निष्कर्ष क्या निकलता है। और छोटे छोटे पिक्स जो हम कलेक्ट करते हैं उस, उसको हम लगाते जाते हैं या फिर हम सर्वे करते हैं तो उनके पिक्स को भी हम इसमें जॉइंट कर देते हैं। तो इस तरीके से आपकी फ़ाइल मेकिंग होती है। ये आपकी जो सर्वे वाली फ़ाइल होती है वो इस तरीके से आपकी तैयार की जाती है। इसका पेज अच्छे से देख लीजिए किस तरीके से लिखवाया जाता है। इस तरीके से हम क्वेश्चंस को तैयार करते हैं और जितने मेंबर्स हम लेते हैं उतने मेंबर्स के हम प्रत्येक के पेज तैयार करके उसमें सर्वे करते हैं। हर घर पर जा जाकर हमें survey karna होता है, उनके साथ पिक्स लेने होते हैं कि हमने हाँ सर्वे किया। अगर आप ऑडियो क्लिप लेना चाहते हैं तो ऑडियो क्लिप भी ले सकते हैं और उसकी सीडी बनवा के आप इसके साथ जॉइंट कर सकते हैं। Okay, thank you and bye.